नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का PathFinder पर। तो दोस्तों, ministry of environment forest climate change ने कुछ forest conservation act को लेके उसमें कुछ ड्राफ्ट Amendments प्रपोज किए हैं और इन Amendments का पर्पस है कि वो जमीन को आइडेंटिफाई करना जिस पर forest conservation act के प्रोविजंस लगे और किस जमीन पर ना लगे। यानी कि अगर मैं सीधे सीधे से कहूं तो मतलब यही है कि फॉरेस्ट कौन सी जमीन फॉरेस्टेड लैंड कहलाए, कौन सी ना कहलाए, यानी फॉरेस्ट कहलाने का जो डेफिनेशन है उसको वापस से रीडिफाइन करने की प्रयास की जा रही है। और इससे सरकार का कहना है कि नई डेवलपमेंटल अपॉर्चुनिटीज अनलॉक होंगी। तो क्या है ये प्रोविजन, क्या है ये पर्पस एंड क्या होने वाला है forest conservation act के साथ, तो आइए आज की इस क्लास में इन सारे टॉपिक्स पर चर्चा करते हैं। तो दोस्तों, मेरा नाम Kinjal Choudhary है और मैं आप सभी का स्वागत करता हूं PathFinder पर। आप मुझसे मेरे टेलीग्राम चैनल पर जुड़ सकते हैं, जहां पर लेक्चर के बाद आपको पीडीएफ अपडेट्स मिल जाएंगे। साथ ही साथ नीचे दी गई मेरी Unacademy प्रोफाइल है, जहां पर आप मुझे फॉलो कर सकते हैं। तो मेरे द्वारा बनाई गई जितनी भी फ्री स्पेशल क्लास है उनकी नोटिफिकेशन आपको मिलती रहेंगी। तो दोस्तों, डेली 7 PM to 9 PM मैं कंप्लीट ज्योग्राफी कवर करा रहा हूं, तो उसमें आप मुझसे जरूर जुड़ सकते हैं। तो दोस्तों, न्यूज में क्या है? न्यूज में अगर आप देखें तो मिनिस्ट्री ऑफिशियल्स ने कहा है कि जो करंट Definition Of Forest है उससे काफी लैंड लॉक हो गई है और वो डेवलपमेंटल एक्टिविटी के लिए यूज में नहीं आ पा रही, और इस वजह से प्राइवेट ओनर्स ऑफ लैंड वो भी अपनी प्राइवेट लैंड को यूटिलाइज नहीं कर पा रहे अगर उनकी लैंड फॉरेस्टेड लैंड क्लासिफाई हो जाए फॉर नॉन फॉरेस्ट पर्पसेस, वो भी उसको यूज नहीं कर पा रहे। तो इसी के कंटेक्स्ट में ministry of environment forest climate change ने कहा है कि वो forest conservation act 1980 को आने वाले दिनों में चेंज करेंगे। तो दोस्तों, अगर हम forest conservation act 1980 की बात करें तो ये कहती है कि अगर कोई भी जमीन फॉरेस्टेड लैंड है तो उसमें अगर हम उस लैंड की को नॉन फॉरेस्ट पर्पसेस के लिए अगर डाइवर्ट कर रहे हैं और उस डाइवर्जन के लिए कुछ फीस जिसको कहते हैं लीज, अगर उस लीज के लिए कुछ फीस जिसको कहते हैं कि सेस वगैरह देना पड़ता है, लेवी देना पड़ता है, और इसके लिए सेंटर से परमिशन भी लेना पड़ता है। अगर आप सेंटर से परमिशन नहीं लेंगे तो आप फॉरेस्टेड लैंड को नॉन फॉरेस्ट पर्पसेस के लिए डेवलप नहीं कर सकते। पर दोस्तों, इसको लेके काफी इश्यू हो रहा है क्योंकि कब किसी जमीन को फॉरेस्टेड लैंड की कैटेगरी में डाला जाए, कब नहीं डाला जाए, इसमें काफी ज्यादा आप देखें तो जद्दोजहद हो रखी है, काफी इसमें लेके डाउट्स आ रहे हैं। तो सबसे पहले तो हम देखते हैं फॉरेस्ट की डेफिनेशन क्या है। तो दोस्तों, दिसंबर 1996 तक तो जो डेफिनेशन हुआ करती थी फॉरेस्ट की, पहले वो जान लीजिए। तो उसका पर्पस था, डेफिनेशन था कि forest conservation act उन लैंड्स पे अप्लाई होगी जो कि फॉरेस्ट की तरह नोटिफाइड है under the Indian forest act 1927 या अन्य किसी लोकल लॉ के अंदर अगर वो फॉरेस्टेड लैंड की तरह डिफाइंड है तो वो जमीन फॉरेस्टेड लैंड होगी, या फिर वो जमीन फॉरेस्ट डिपार्टमेंट के द्वारा मैनेज की जा रही है तो वो फॉरेस्ट लैंड की कैटेगरी में आएगी। फिर दोस्तों सुप्रीम कोर्ट का जजमेंट आता है दिसंबर 12 1996 को, तब TN Godavarman Thirumulpad versus Union of India and others case में। तो इसमें सुप्रीम कोर्ट एक आर्बिट्ररी डेफिनेशन दे देती है, जैसा सरकार का कहना है। तो सुप्रीम कोर्ट कहती है वो सारी जमीन जो कि डिक्शनरी मीनिंग ऑफ फॉरेस्ट में आ जाए वो फॉरेस्टेड कंसिडर की जाए। क्या मतलब? मतलब कि अगर कोई भी जमीन उसमें अगर अच्छी खासे अगर उसमें पेड़ पौधे लगे हुए हैं, जंगल अगर डेवलप हो गई है, तो अगर वो पैच ऑफ लैंड फॉरेस्टेड है तो वो ऑटोमेटिकली फॉरेस्टेड लैंड की कैटेगरी में इंक्लूड हो जाएगी, इररिस्पेक्टिव ऑफ द फैक्ट वो लैंड कोई प्रोटेक्टेड एरिया के अंदर है, national park, wild life sanctuary है या नहीं है, irrespective of that fact, irrespective of the fact वो लैंड पब्लिकली अवेलेबल, पब्लिक ओन्ड है या फिर प्राइवेट लैंड है, तो प्राइवेट लैंड भी अगर फॉरेस्टेड पैच ऑफ लैंड है उसमें तो वो भी फॉरेस्टेड लैंड कैटेगरी में आ जाएगी। मतलब क्या हुआ? मतलब ये हुआ दोस्तों, वो प्राइवेट लैंड में भी अगर मुझे उस जमीन को डाइवर्ट करना है और उसको नॉन फॉरेस्ट पर्पसेस के लिए यूज करना है तो मुझे सेंट्रल गवर्नमेंट से परमिशन लेना पड़ेगा। आप समझ सकते हैं, मेरी जमीन मैं उसमें क्या यूज करूं, मैं जंगल कटवा के अगर कुछ नॉन फॉरेस्ट पर्पसेस के लिए यूज करूं तो सेंटर से परमिशन लेना होगा, लेवी वगैरह भी पे करनी होगी। तो आप समझ सकते हैं कितना दिक्कत, कितनी दिक्कत हो सकती है उस प्राइवेट लैंड ओनर को लेके को। तो दोस्तों इसी में आपको बताना चाहूंगा कि जो सरकार है, सरकार का कहना है, अभी ministry of environment forest climate change का भी एंड बहुत सारे डिपार्टमेंट्स गवर्नमेंट के, उन सभी का कहना है कि इस प्रकार की फॉरेस्ट लैंड की जो, अ, आइडेंटिफिकेशन हो रही है under dictionary meaning of forest में, जो कि सुप्रीम कोर्ट का कहना था, जैसा ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट का जैसा कहना था, तो उसमें वजह से जो फॉरेस्ट लैंड को हम आइडेंटिफाई कर रहे हैं वो बहुत आर्बिट्ररी है एंड एम्बिगुअस है। तो इससे क्लैरिटी नहीं आ रही कि कब कोई जमीन फॉरेस्टेड लैंड हो और कब कोई जमीन फॉरेस्टेड लैंड ना हो। तो इस वजह से बहुत ज्यादा दिक्कत हो रही है प्राइवेट इंडिविजुअल से भी, क्योंकि उनकी भी जमीन अचानक से फॉरेस्टेड कैटेगराइज हो सकती है, तो फॉरेस्ट डिपार्टमेंट चाहे तो उसको नॉन फॉरेस्ट कैटेगराइज करे, तो ये एम्बिगुअस है। And at the same time बहुत सारे government department like railways, roadways, उनसे भी बहुत सारी रिजेंटमेंट देखने मिल रही है with respect to this definition of forest. तो अब देखते हैं क्या प्रपोज अमेंड, प्रपोज्ड Amendments हैं forest conservation act में, कैसे इन दिक्कत को दूर किया जाया जाएगा अगर ये Amendments पास हो जाते हैं। तो मिनिस्ट्री ने प्रपोज किया है कि वो सारी जमीन जो कि रेलवे या रोडवे मिनिस्ट्री ने एक्वायर की है प्रायर टू 1980, तो अगर प्रायर टू 1980 बहुत सारी जमीन हुआ यूं है दोस्तों कि रेलवे एंड रोडवेज ने, ministry of road transport and highways ने, मिनिस्ट्री ऑफ रेलवेज ने 1980 के पहले ही एक्वायर कर लिया था, लेकिन उस लैंड में डेवलपमेंटल एक्टिविटी हो नहीं पाई, रोड बने नहीं, रेलवे बने नहीं काफी टाइम से, तो इस बीच में वहां पर पेड़ पौधे लग गए और अब लग गए और अब वो जंगल के में तब्दील हो चुका है। तो अब वो dictionary meaning of forested land में आ जाता है। तो गवर्नमेंट इस वजह से रेलवे मंत्रालय, ministry of road transport highway उस जमीन को उपयोग नहीं कर पा रही है। अगर उपयोग करना है तो आपको क्लियरेंस लेना पड़ेगा सेंटर से, and at the same time आपको लेवी भी पे करनी होगी उस फॉरेस्ट को डाइवर्ट करने के लिए। तो forest conservation act 1980 में जो प्रपोज्ड अमेंडमेंट है उसमें अगर आप देखें तो मिनिस्ट्रीज को, रेलवे मिनिस्ट्री, रोडवे मिनिस्ट्री, कोई क्लियरेंस लेने की आवश्यकता नहीं है अपने इन जमीन पर डेवलपमेंटल एक्टिविटी कैरी आउट करने के लिए, and at the same time कोई कॉम्पनसेशन देने की आवश्यकता नहीं है। दूसरा प्रपोज्ड अमेंडमेंट देखें तो दोस्तों ये उनके लिए है जिनकी प्राइवेट फॉरेस्ट की बात की जा रही है। तो अगर कोई प्राइवेट लैंड है वहां पर अगर हम उसको, अगर उसको प्राइवेट फॉरेस्ट वहां पर देखने मिल रहा है, तो अगर उसकी बात करें और वो सुप्रीम कोर्ट के डिक्शनरी मीनिंग ऑफ फॉरेस्ट में कोई प्राइवेट लैंड में कोई जमीन इंक्लूड हो जा रही है, तो इस तरीके के फॉरेस्ट को सरकार कह रही है कि आपको जाओ एक टाइम का छूट देते हैं, वन टाइम रिलैक्सेशन देते हैं, आप वहां पे कोई भी बोनाफाइड कंस्ट्रक्शन कर सकते हो। बोनाफाइड यानी जेन्युइन पर्पसेस के लिए, उसको नॉन फॉरेस्ट पर्पसेस के लिए इस फॉरेस्टेड लैंड को यूज कर सकते हो, इंक्लूडिंग कोई रेसिडेंशियल यूनिट बनाना है, बिल्डिंग बनानी है, सोसाइटी बनानी है, तो 250 स्क्वायर मीटर तक की जमीन को आप लोग इस फॉरेस्टेड लैंड को रेसिडेंशियल पर्पसेस के लिए यूज कर सकते हो। तो ये भी कहा है अमेंडमेंट में। तो इससे क्या होगा, तो बहुत सारी जमीन है जो कि प्राइवेट फॉरेस्टेड लैंड में इंक्लूड हो जाती है, तो वहां पे नए सोसाइटीज एंड रेसिडेंशियल यूनिट्स बनने शुरू हो जाएंगे। स्पेशली दिल्ली के आसपास वाले काफी प्राइवेट फॉरेस्टेड लैंड है, उत्तराखंड में भी काफी काफी प्राइवेट फॉरेस्टेड लैंड है, तो वहां पे नए यूनिट्स, रेसिडेंशियल यूनिट्स आपको देखने मिल सकते हैं। इसके सिवा अन्य Amendments भी हैं, लाइक कोई भी डिफेंस प्रोजेक्ट हो रहा है इंटरनेशनल बॉर्डर के पास, तो उसमें वो कोई भी फॉरेस्ट क्लियरेंस लेने की आवश्यकता नहीं है, उसको एग्जेम्प्ट किया जाएगा। वैसे ही कोई फॉरेस्टेड लैंड है उसमें oil and natural gas extraction करना है तो वो भी अलाउड है, सब्जेक्ट टू दी कंडीशन आप एक्सटेंडेड रीच ड्रिलिंग टेक्नोलॉजी का यूज कर रहे हैं। अब आपके मन में आएगा साहब ये क्या होता है एक्सटेंडेड रीच ड्रिलिंग टेक्नोलॉजी, तो देखिए ये जो यहाँ पे आप डार्क कलर में देख रहे हैं, this is oil and gas reservoir. तो ट्रेडिशनल ड्रिलिंग होती है वर्टिकल, इस प्रकार से इसमें पंचर किया जाता है और रिजर्वायर को पंचर किया जाता है और प्रेशर से ऑयल या गैस फ्लो होके निकलती है जिसको कलेक्ट कर लेते हैं। लेकिन एक्सटेंडेड ड्रिलिंग में अगर आप देखें तो एक्सटेंडेड रीच ड्रिलिंग में क्या देखें तो इस प्रकार से हॉरिजॉन्टल ड्रिलिंग की जाती है और दूर में कहीं से भी ऑयल एंड गैस इस प्रकार से आप खींच के निकाल सकते हैं। सुना है आपने इराक एंड कुवैत, काफी उनमें दिक्कत आई थी इस बात को लेके कि कुवैत क्राइसिस हुआ था, तो यही ड्रिलिंग टेक्नोलॉजी की बात हुई थी कि इराक ने कुवैत पे एलिगेशन लगाए थे कि आप हमारे तेल चुरा ले रहे हैं। तो इस प्रकार की ड्रिलिंग टेक्नोलॉजी का आप उपयोग कर सकते हैं और oil and gas forested land से निकाल सकते हैं। क्यों ऐसा कहा? क्योंकि इस प्रकार की टेक्नोलॉजी में आप दूर कहीं बैठ के जंगल वाले इलाके के नीचे की तेल खींच सकते हैं, तो इससे आपको जंगल वाले इलाके में पेड़ पौधे काटने की आवश्यकता नहीं है सरफेस पर, तो ये इसका बेनिफिट है। इसके सिवा दोस्तों आप अगर देखें तो मिनिस्ट्री ने कहा है कि होता यूँ है दोस्तों, अगर कोई फॉरेस्टेड लैंड है, मान लीजिए फॉरेस्टेड लैंड है और मुझे सरकार ने परमिशन दे दिया कि आप इसका नॉन फॉरेस्टेड पर्पसेज में यूज कर लीजिए, तो अगर मुझे ये नॉन फॉरेस्टेड पर्पस यूज करना है तो मुझे क्या करना होता है, फॉरेस्टेड लैंड के लिए कैंपा आपने जाना होगा, सुना होगा, कंपनसेटरी एफॉरेस्टेशन, तो मिटिगेशन उसके लिए क्या करना पड़ता है, मुझे एक लेवी पे करनी पड़ती है, एक फीस पे करना पड़ता है। मान लो मुझे सरकार ने ये जमीन दिया है, ये लीज मुझे मिली है पंद्रह वर्ष के लिए, तो पंद्रह वर्ष पूरे हो गए, तो सोलहवें वर्ष में मुझे क्या करना होगा, मुझे लीज एक्सटेंड करना होगा। अब मैं जब लीज एक्सटेंड करने जाऊँगा तो मुझे वापस से, मुझे वापस से कैंपा वाले पैसे देने पड़ेंगे, तो मुझे वापस से लेवी पे करनी पड़ेगी। तो अब सरकार ने कहा है एक बार आपने लेवी पे कर दी, जंगल आपने काट दिया और उस जंगल के लिए आपने पैसे दे दिए और दूसरे जगह पे जंगल एफॉरेस्टेशन हो गई, तो दोबारा कोई औचित्य नहीं है दोबारा से वापस से लेवी पे करने का। मतलब कि आपको दोबारा कोई भी लेवी देने की आवश्यकता नहीं है अगर आप इस जमीन को लीज एक्सटेंड करवा रहे हैं, रिन्यू करवा रहे हैं इसकी लीज। तो इसके सिवा कोई भी रोड है उसके किनारे किनारे स्ट्रिप प्लांटेशन सरकार अगर कर रही है तो वो लैंड भी जो रोड के चारों तरफ स्ट्रिप प्लांटेशन में आपने देखा होगा रोड के दोनों तरफ पेड़ पौधे लगे रहते हैं, लंबे लंबे पेड़ होते हैं और पौधे लगते हैं, तो वो स्ट्रिप प्लांटेशन अगर लगा है रोड के दोनों तरफ तो उस जमीन को भी forest conservation act के अंदर इंक्लूड नहीं किया जाए। रोड ट्रांसपोर्ट सरकार चाहे तो उसको कैसे भी चेंज कर सकती है। तो दोस्तों ये तो कुछ प्रपोज्ड Amendments हैं जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है इस बार के मेंस के लिए, तो आप जरूर इसको पढ़ के रखिएगा, ये सारे Amendments याद रखिएगा। एंड फॉरेस्ट डेफिनेशन क्या है, ये सुप्रीम कोर्ट की वर्डिक्ट भी, ये केस का नाम भी जरूर याद रखिएगा, आपका काम हो जाएगा। तो आइए अब कुछ कंसर्न्स क्या रेज हुए हैं। तो एक तरफ तो इससे डेवलपमेंटल एक्टिविटी होगी, ऑयल एंड गैस एक्सप्लोरेशन होगा, रेसिडेंशियल यूनिट्स एंड बिल्डिंग्स बनेंगी। वैसे ही आप अगर देखें तो रेलवे रोडवे बनेगी, तो डेवलपमेंट के लिए लैंड अनलॉक हो जाएगा, इसमें कोई डाउट नहीं है। But at the same time कुछ कंसर्न्स भी रेज किए जा रहे हैं। तो पहला कंसर्न अगर आप देखें तो कहा जा रहा है, एनवायरमेंटलिस्ट कह रहे हैं कि जो फॉरेस्ट है प्राइवेट लैंड में वो डिसअपियर हो जाएँगे, स्पेशली वो लैंड जो कि rail and road ministry own करके रखती है या फिर जो कि प्राइवेट लैंड्स में फॉरेस्ट है वो सब डिसअपियर हो जाएँगे। तो उनका एक स्टैटिस्टिक्स है एक प्रॉपर स्टैटिस्टिक है जिसका कहना है कि उत्तराखंड में चार परसेंट जमीन प्राइवेट फॉरेस्ट के अंदर इंक्लूड होती है। तो ये सारी जमीन आप देखें तो आने वाले दिनों में गायब हो जाएगी अगर ये अमेंडमेंट पास हो गए। वैसे ही बृंदा कराट जैसे कुछ, श्रीमती बृंदा कराट जैसे आप देखें तो कुछ सीपीएम के मिनिस्टर्स हैं, उनका कहना है कि मान लिया इस जमीन को आप लोग डेवलपमेंटल एक्टिविटी के लिए अनलॉक कर देंगे, जो जमीन जो कि आज तक डिक्शनरी मीनिंग ऑफ फॉरेस्ट में आती थी, पर वहां पर रहने वाले ट्राइबल्स का क्या होगा, उन ट्रेडिशनल फॉरेस्ट ड्वेलिंग कम्युनिटी का क्या होगा, ये भी तो बताइए। इसके सिवा रोल रोड एंड रेल मिनिस्ट्री की बात की जा रही है, तो अगर उनकी बात करें तो उनके पास इतनी ज्यादा जो जमीन है जो कि सो कॉल्ड फॉरेस्टेड लैंड की कैटेगरी में आज इंक्लूड हो गया है डिक्शनरी मीनिंग ऑफ फॉरेस्ट की वजह से, अगर इनको आप वापस से छूट दे देंगे, लिबर्टी दे देंगे अंडर दी प्रपोज्ड Amendments, तो वो जमीन जो कि इसमें आज जंगल है वो सब हट जाएंगे। तो ये जमीन बहुत important elephant and tiger corridor का काम करती है, तो वो एलिफेंट एंड टाइगर पॉपुलेशन उस इलाके की डिस्टर्ब हो जाएगी। एंड फाइनली आप देखें तो एक बार जो कि आप प्राइवेट रेसिडेंसेस को भी, जो यहां पर मैंने आपको बताया ढाई सौ स्क्वायर मीटर तक की रेसिडेंशियल यूनिट बिल्ड करने की वन टाइम पर वन टाइम परमिशन दी जा रही है, तो वो भी तो देखिए उस वजह से काफी रेसिडेंशियल यूनिट जंगल के पास वाले इलाकों में आने शुरू हो जाएंगे। तो Aravallis and other similar forest देखें तो उन पर उन पर जो प्रेशर है लैंड पर बहुत ज्यादा बढ़ जाएगा, तो ये फॉरेस्ट और भी ज्यादा डिग्रेड हो जाएगी आने वाले दिनों में। तो दोस्तों आई होप आपको आज की क्लास पसंद आई हो, तो पसंद आई हो तो लाइक जरूर करें। Unacademy जब भी आए तो यूज द कोड KC10, क्योंकि इससे आपको टेन परसेंट ऑफ नहीं मिलेगा, आपको बेस्ट मेंटरशिप हैंड होल्डिंग मिलेगी, बेस्ट नोट्स मिलेंगे, और जो मेरी गाइडेंस है वो सारे subjects of GS, SA and geography optional को कवर करती है। तो यूज द कोड KC10, तो बस ये कोड यूज करें, Unacademy सब्सक्रिप्शन लें और उसके बाद मुझसे संपर्क करें। तो दोस्तों Unacademy में इंडिया के बेस्ट एजुकेटर्स हमारे साथ जुड़े हुए हैं, जैसा आप स्क्रीन पर देख सकते हैं। तो Unacademy लर्नर्स आप देख सकते हैं कितना जबरदस्त परफॉर्म किए हैं। तो 170 प्लस Unacademy लर्नर्स है जिन्होंने एग्जाम क्लियर किया है। तो आपको वो सब कुछ जो कि एग्जाम क्लियर करने के लिए चाहिए, फिर वो चाहे गाइडेंस हो टॉप एजुकेटर्स से, तो वो आपको मिलती है। Structured GS and optional course हम बना रहे हैं, तो India top educators in Hindi and English आपको पढ़ा रहे हैं। वैसे ही कॉम्प्रिहेंसिव टेस्ट सीरीज है, हाई क्वालिटी रीडिंग मटेरियल है, डाउट क्लियरिंग सेशन है, आंसर राइटिंग सेशन है, कॉम्प्रिहेंसिव कवरेज है करंट current affairs का, और मेन स्पेसिफिक तैयारी भी है। दोस्तों लोन भी हम प्रोवाइड कर रहे हैं, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में एक लिंक है, उसको आप फिल कर सकते हैं। आइकनिक और प्लस दो प्रकार के कोर्सेज हैं, प्लस सब्सक्रिप्शन की दो साल की कीमत है चौसठ हजार आठ सौ रुपए, दो साल की आइकनिक की कीमत है एक लाख चार हजार एक सौ पचहत्तर रुपए। ये सारी कीमतें तब है जब आप KC10 कोड का इस्तेमाल करते हैं, यानी मेरी मेंटरशिप पाते हैं। एक साल की ऑप्शनल की कीमत है चौबीस हजार सात सौ पचास रुपए on using the code KC10। इसके सिवा दोस्तों फ्री टेस्ट सीरीज है जिसका आप हिस्सा बन सकते हैं। UPSC CSE बैचेस आज से यानी तेरह अक्टूबर से स्टार्ट हो रहे हैं, दो हजार बाईस के लिए भी, दो हजार तेईस के लिए भी। आंसर राइटिंग प्रोग्राम जल्दी स्टार्ट हो जाएगा 5 दिनों में 18 अक्टूबर से, तो इसका हिस्सा बने। हिंदी में है, इंग्लिश में है, बाइलिंगुअल में है, तीनों में हम आंसर राइटिंग प्रोग्राम स्टार्ट कर चुके हैं, कर रहे हैं। वैसे ही ऑप्शनल कार्निवाल दोस्तों 21 अक्टूबर से स्टार्ट हो रहा है। Geography, P S I R, pub ad, sociology, anthropology, mathematics नए बैचेस स्टार्ट हो रहे हैं, तो वक्त बर्बाद ना करें, जल्दी से Unacademy सब्सक्रिप्शन लें। एंड UPSC CSE Combat है दोस्तों, KC10 कोड का इस्तेमाल करें। Unacademy सब्सक्रिप्शन जब, जब भी लें, use the code KC10। Thank you so much for joining, have a great day and let's crack it.